नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सचिन और आप देख रहे हैं Kali Linux basic command in Hindi. एक नया वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। इसमें हम ये जानेंगे कि किस तरह से हम Kali Linux में किसी पैकेज को या टूल को इंस्टॉल कर सकते हैं। देखिए, Kali Linux एक डेबियन बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसमें हम डेबियन पैकेजेस को कॉन्फ़िगर करते हैं या इंस्टॉल करते हैं। तो इसके लिए जो हम टूल यूज़ करते हैं उसका नाम है dpkg। Dpkg का यूटिलाइज करके हम इंस्टॉल पैकेजेस की इंफॉर्मेशन भी निकाल सकते हैं, as well as number of जो पैकेजेस हमारे पास अवेलेबल है उन्हें हम इंस्टॉल भी कर सकते हैं। हम ये दोनों काम करने वाले, चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने एक नॉर्मल यूजर से लॉगिन करा है जिसका नाम आर्मर है। सबसे पहले मुझे या तो इसे रूट को स्विच करना पड़ेगा या फिर हम सूडो कमांड का यूटिलाइज कर सकते हैं। हम सूडो यूज़ करके देखते हैं, sudo space dpkg hyphen l। इस कमांड से क्या होगा कि जितने भी पैकेजेस मेरे इस Kali Linux में इंस्टॉल्ड है उसकी ये डिटेल हमें ला कर देगा, एक लिस्ट ला कर देगा। जैसे मैंने एंटर करा, सूडो हम यूज़ कर रहे हैं इसलिए मुझे पासवर्ड कंफर्म करना होगा नॉर्मल यूज़र का। आप देख सकते हैं इसने नंबर ऑफ जो पैकेजेस मेरे पीसी में इंस्टॉल थी उसकी इसने लिस्ट ला कर दी है। आप इस लिस्ट से बाहर जाना चाहते तो क्यू आप दबाइए, बाहर आ जाएंगे। ये जो पूरा आउटपुट है हमारे पास, इसमें से हम किसी एक पैकेज को ग्रैब करना चाहते हैं, पता लगाना है हमें कि वो पैकेज इंस्टॉल्ड है या नहीं है। तो मैं इसे ग्रैब कर रहा हूँ। मान लीजिए मुझे सर्च करना है nmap, तो आप देख लीजिए इसने हमें ग्रैब करके ला कर दिया, nmap इसके अंदर ऑलरेडी है। इसी तरह से हम सर्च कर सकते हैं फायरफॉक्स, आप देख सकते हैं फायरफॉक्स भी इसने हमें ला कर दिया। इसी तरह से मैं चेक करना चाहता हूँ क्या अपाचे इसके अंदर है, आप देख सकते हैं अपाचे 2 हमें मिला है। तो इस तरह से हम नंबर ऑफ पैकेजेस को ग्रैब करके डिटेल निकाल सकते हैं। आगे कंटिन्यू करते हैं, जो पैकेज हमारे पास हमने ग्रैब करा है उसको हम यूटिलाइज करने वाले सर्च करने के लिए, तो उसके लिए कमांड हो जाएगी dpkg hyphen small s then package name। ये पैकेज की डिटेल इंफॉर्मेशन हमें ला कर देगा। जैसे मैं इसे एंटर करता हूँ तो आप देख सकते हैं ये डिटेल इंफॉर्मेशन हमें इसने ला कर दी है कि इस पैकेजेस के अंदर you can say कि ये पैकेज नेम था। उसके बाद आप इंस्टॉलेशन साइज आप देख सकते हैं, उसके बाद आप इसका वर्जन देख सकते हैं और बाकी डिटेल आप इसके अंदर देख सकते हैं। इसमें मेनली इसने हमें ये बताया कि कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स जो भी है इसकी वो किस जगह पर अवेलेबल है। जैसा आप देख सकते हैं इसने पूरी डिटेल में हमें डिटेल ला कर दिया है। आगे हम चलते, इसी तरह से हम अनदर पैकेज नेम देकर देखते। फॉर एग्जांपल जो हमने ग्रैब करा था फायरफॉक्स, इसकी डिटेल हम चाहते तो फायरफॉक्स हाइफन ESR।
आप देख सकते हैं इसमें उतनी डिटेल इसने हमें दी है जितनी इसमें अवेलेबल है। इसमें कॉन्फ़िगरेशन फाइल उतनी ज़्यादा नहीं थी जितनी हमें अपाचे में मिली। आगे कंटिन्यू करते, अब बात करते कैपिटल एल की। तो dpkg hyphen capital L आप यूज़ कर सकते। अब देखिए मैंने सूडो नहीं लगाया बिकॉज कि हम पैकेज की इंफॉर्मेशन चाह रहे हैं, राइट। हम यदि पैकेज को इंस्टॉल करेंगे या अनइंस्टॉल करेंगे तो हमें सूडो लगाना होगा, राइट। तो आप देख सकते हैं dpkg hyphen L, इसने हमें उस पैकेजेस की सारी फाइल लाकर दी है कि इस पैकेज को जब इंस्टॉल किया गया इस Kali Linux पर, तो ये नंबर ऑफ फाइल्स इस Kali Linux में प्लेस हुई है। इसी तरह से दूसरा जो अपाचे था उसको हम देख लेते, अपाचे टू, इसकी डिटेल आप देख सकते हैं। तो इसने सारी चीज़ें हमें ला कर दी है कि ईटीसी के अंदर कितनी नंबर ऑफ अपाचे की फ़ाइल है। उसके बाद आप देख पाएंगे वर्क के अंदर कितनी फाइल्स है, यूएसआर के अंदर कितनी फाइल है, राइट। आगे कंटिन्यू हम करते हैं। अब अगली कमांड पर हम आते हैं, इसको capital S. Capital S search करता है और हमें डिटेल ला कर देता है। आप देख सकते हैं हमने अपाचे टू सर्च करा है तो इसने डिटेल हमें ला कर दी है, जहाँ भी अपाचे टू मैच हुआ है और उसकी जो भी फाइल्स थी उसकी पूरी डिटेल इसने हमें दी है। आगे कंटिन्यू करते हैं। अब अगली कमांड है dpkg hyphen P, ये डिटेल इन्फॉर्मेशन देता है पैकेजेस की, जो आप देख सकते हैं। सिमिलर जैसा हमने हाइफन स्मॉल एस से यूज़ करा था वैसे ही ये कुछ डिटेल हमें दे रहा है। इसके आगे हम कंटिन्यू करते हैं। मान लीजिए मुझे किसी पैकेज की डिटेल चाहिए लाइक जी जी, तो उसकी डिटेल ला देगा। बाय डिफ़ॉल्ट सारे पैकेजेस की ये ला कर देता है। आगे कंटिन्यू करते हैं। मान लीजिए अब मेरे पास कोई पैकेज है जिसे मुझे इंस्टॉल करना है, तो मैंने इसे डाउनलोड्स के अंदर डाउनलोड कर रखा है। आप देख सकते हैं एक पैकेज है आईपी स्कैन, इसे हम इंस्टॉल करना चाहते हैं लेकिन उसके पहले इसकी इन्फॉर्मेशन हम लेना चाहते हैं। तो कमांड हो जाएगी dpkg hyphen hyphen info, space आप दीजिए, आईपी स्कैन आप मेंशन कर दीजिए, जो पैकेज नेम था वो पूरा मैंने मेंशन करा है। इसका जो एक्सटेंशन होता है वो डॉट डी ई बी होता है। आगे कंटिन्यू करते आप देख सकते हैं इस पैकेज की डिटेल इसने हमें ला कर दिया है। साइज पहले इसने हमें बताया है, उसका नेम बताया, उसका वर्जन बताया, वो बाकी आप डिपेंडेंसी की लिस्ट दे सकते हैं। डिपेंडेंसी हमारे लिए समझना ज़रूरी है क्योंकि जब हम इस पैकेज को इंस्टॉल करेंगे तो ये सारे पैकेजेस हमारे पास पहले से इंस्टॉल्ड होना चाहिए, नहीं तो ये पैकेज इंस्टॉल्ड नहीं हो पाएगा। इसका मतलब जो आईपी स्कैन टूल है वो इन पर डिपेंडेंट है। जैसा विंडोज़ में कई बार होता है हम किसी तरह का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं तो वो हमें बोलता है कि आप पहले डॉट नेट फ्रेमवर्क को इंस्टॉल कीजिए, फिर ये पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होगा। मतलब उस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर की डिपेंडेंसी डॉट नेट फ्रेमवर्क है। इसी तरह से डेबियन में भी होता है कि जब भी हम पैकेजेस को इंस्टॉल करते तो एक पैकेज किसी दूसरे पैकेज पर डिपेंडेंट हो सकता है। तो इसने हमें डिटेल में बताया है कि ये डिपेंडेंसी है इसकी। आगे कंटिन्यू हम करते। अब इसी तरह से हम हाइफन सी यूज़ कर सकते हैं, तो इस पैकेजेस के अंदर जो भी कंटेंट है उसकी डिटेल ये हमें दे देगा। हमने इंस्टॉल नहीं करा है, लेकिन इंस्टॉल करने के पहले ही उसने बता दिया कि इस पैकेजेस के अंदर ये नंबर ऑफ फाइल्स है। आगे हम कंटिन्यू करते, हम इस पैकेज को इंस्टॉल करते तो आप देख सकते हैं जो पैकेज है मैं उसे इंस्टॉल करने वाला हूँ। तो कमांड हम यूज़ करेंगे dpkg स्पेस हाइफन आई मैंने यूज़ करा for install, then package name. जैसे मैं इसे एंटर करता हूँ तो ये इंस्टॉलेशन के लिए जाएगा, लेकिन आप देख सकते हैं मैं इसे अभी नॉर्मल यूजर से ऑपरेट कर रहा हूँ, जिसकी वजह से ये इंस्टॉल नहीं हो पाया। मेरे पास परमिशन नहीं है कि मैं इसे इंस्टॉल कर सकूँ। इसके लिए आप चाहो तो रूट से लॉगिन कर सकते हो या फिर आप सूडो कमांड को यूटिलाइज कर सकते हो। हमने सूडो यूज़ करा है, एंटर हमने करा, आप देख सकते हैं अब पैकेज हमारा जाके इंस्टॉल हो रहा है। आप देख सकते हैं पैकेज इंस्टॉल हो चुका है। अब हम वेरीफाई करते हैं कि पैकेज इंस्टॉल हुआ है या नहीं हुआ है। तो dpkg हाइफन एल हम इसे ग्रैब करने वाले, इस टूल का नाम था आईपी स्कैन। आप देख सकते हैं इसने डिटेल हमें ला कर दिया है कि जो आपने आईपी स्कैन इंस्टॉल करा है वो इंस्टॉल हो चुका है। और वेरीफाई करने के लिए हम एक और स्विच यूज़ कर सकते हैं, स्कॉल एस, ये डिटेल हमें बता देगा। पैकेज का नाम आप देख सकते हैं, आईपी स्कैन, उसका वर्जन देख सकते हैं, बाकी डिटेल देख सकते हैं। आप फाइल्स को वेरीफाई कर सकते हैं, तो उसके लिए आप कैपिटल एल को यूज़ कर ले। आगे हम कंटिन्यू करते हैं। अब मान लीजिए कि मेरे पास एक डायरेक्टरी है, उसके अंदर नंबर ऑफ पैकेजेस है जो सारे इंस्टॉल मुझे करना है। तो उसके लिए हम कमांड क्या यूज़ करेंगे, dpkg hyphen capital R hyphen hyphen install, then folder की लोकेशन आप डिफाइन कर दीजिए। तो इस फोल्डर के अंदर जितने भी नंबर ऑफ पैकेजेस है उन सबको ये इंस्टॉल कर देगा। अगेन हमें इसे सुडो करना होगा, तो सुडो हमने यूज़ करा। आप देख सकते हैं उसके अंदर जिस पैकेज को हम ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुके हैं ये उसी को वापस से इंस्टॉल कर रहा है, जो कि इंस्टॉल हो चुका है। आगे कंटिन्यू करते, मान लीजिए मुझे किसी पैकेज को रिमूव करना है, तो हम इसी को रिमूव करके देखते। पहले हम एक बार वेरीफाई कर लेते, इंस्टॉल्ड है, हम इसे रिमूव करते तो कमांड हो जाएगी dpkg hyphen small r, then package name आप दे दे, ये उसे रिमूव कर देगा। अगेन रिमूव करने के लिए हमें सुपर यूजर की पावर चाहिए, तो हमें क्या यूज़ करना पड़ेगा, सुडो। आप बार बार सुडो यूज़ नहीं करना चाहते तो ऐसी कमांड का यूज़ कीजिए, रूट पर स्विच हो जाइए। एंटर हमने करा।
आप देख सकते हैं जो पैकेज हमने रिमूव करा है वो रिमूव हो चुका है। आगे हम कंटिन्यू करते हैं। अब कई बार होता है कि पैकेज हम चाहते हैं कि पर्ज हो जाए, इट मीन्स उसकी जो भी फाइल्स पूरी की पूरी डिलीट होना चाहिए, उसकी किसी भी तरह का कोई बैकअप फाइल हमारे पीसी में नहीं होना चाहिए। तो मैंने पैकेज वापस इंस्टॉल किया है, वेरीफाई आप कर सकते हैं। तो इसके लिए हम इसको पर्ज करने वाले हैं। तो कमांड हो जाएगी dpkg space hyphen capital P, then package name आप दे दे I P scan and enter आप करेंगे। अगेन हमें सुडो यूज़ करना होगा तो ये उसे पर्ज कर देगा। Purge it means completely remove, right. तो आप देख सकते हैं इसने उसे हटा दिया है। मैं आप चाहो तो एक बार इसे वेरीफाई करके बता देता हूँ। तो कैपिटल वी आप देख सकते हैं ये इंस्टॉल्ड नहीं है, राइट। आप जब इसे इंस्टॉल करते हैं तो ये आपको बता देगा। अगेन मैं इसे इंस्टॉल कर रहा हूँ जल्दी से। आप देख सकते हैं ये इंस्टॉल्ड है। यदि ये इंस्टॉल नहीं होता तो ये हमें बता देता कि it's not install. I hope आपने पैकेज मैनेजमेंट समझा होगा कि किस तरह से हम dpkg command को यूज़ करके नंबर ऑफ डेबियन पैकेजेस को इंस्टॉल कर सकते हैं। अगले वीडियो में हम जानेंगे कि किस तरह से हम एडवांस पैकेज टूल का यूज़ कर सकते हैं और नंबर ऑफ डिपेंडेंसी को रिजॉल्व कर सकते हैं या सिंपल वे में इंस्टॉलेशन के प्रोसेस को कर सकते हैं। तो उसके लिए हम अगले वीडियो में एपीटी टूल को समझने वाले हैं। इस वीडियो में इतना ही। आपको यदि ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक एंड कमेंट कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much.